हे गाइस, हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, खुशामदीद and very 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 good evening to all of you. Welcome to Adda247 PCS channel. दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। कैसे हैं आप लोग जल्दी से बता दीजिए, और इसी के साथ ही लेट्स स्टार्ट our topic जिस पे के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। चलिए तो आप फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो रेडी हैं एक बार तो फटाफट से अपनी उपस्थिति जो है वो आप लोग दर्ज करवा दीजिए। स्टार्ट फिर करते हैं सेशन को। ये रहा आज की क्लास का पहला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर आने ही वाला है। Very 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 good evening to all of you. चलिए तो ये रहा आज की क्लास का पहला प्रश्न और आंसर कीजिए फटाफट से कि क्या यहाँ पर पूछा जा रहा है। ठीक है, ओके, तो क्वेश्चन आपके सामने है, शायद आपको सभी को सही और सही तरीके से दिखाई दे रहा होगा। प्रश्नों के आंसर जो है वो जल्दी से करने हैं। नमस्कार नमस्कार स्टूडेंट निशु, निशु और कौन कौन है भाई? शिवम है, शिवम वर्मा है, एक शिवम सिंह है, एक शिवम वर्मा हो ही गए। चलो ठीक है, कुलदीप, कंचन, विनित। तो स्टार्ट कर रहे हैं और आंसर दीजिए फटाफट से कि क्या यहाँ पर कहा जा रहा है। नमस्कार नमस्कार सभी को। एक सेशन और होता है वो टिल बीपीएससी चलेगा जो कि छः से सात होता है, तो उस सेशन पे भी थोड़ा सा फोकस कीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन पादप जो है वो हार्मोन बीजों में प्रसुप्ति स्थापित करने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हाँ जी बिल्कुल, अंकुर जी भी हैं क्लास में, बिल्कुल हैं। चलिए तो यहाँ पर बोला जा रहा है which among the following the plant hormone play most important role in the establish dormancy in seeds. तो डोरमेंसी जो है वो स्थापित करने के लिए कौन सा हार्मोन जो है वो प्लांट्स के अंदर जो है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। शायद आपको सभी को सही तरीके से दिख रहा होगा। शिवांशी आंसर करेंगी फटाफट से। और किसी को लग रहा है ऑक्सीन यहाँ पर होगा तो ऑक्सीन यहाँ पर डोरमेंसी शो नहीं कर रहा है। आप इस चीज को समझिए यहाँ पर कि ऑक्सीन जो है वो डोरमेंसी शो नहीं कर रहा। हाँ, हम प्लांट्स में इसे ग्रोथ हार्मोन के नाम से कह सकते हैं इसको, लेकिन ये डोरमेंसी यहाँ पर नहीं शो करेगा, प्रसुप्ति के लिए यहाँ पर रेस्पॉन्सिबल नहीं होगा। यहाँ पर जो बेसिकली मेन हार्मोन जो होगा जो प्रसुप्ति के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। नमस्कार सभी को, रेस्पेक्ट अमेजिंग शॉर्ट्स, बहुत बढ़िया। चलिए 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 जल्दी से आंसर कीजिए। शिवांशी मैसेज करो। तो यहाँ पर जो बेसिकली करेक्ट आंसर होगा वो बेसिकली करेक्ट आंसर होगा आपका एब्सिसिक एसिड। एब्सिसिक एसिड यहाँ पर डोरमेंसी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। Abscisic acid, abscisic acid play the most important role in the establish dormancy in seed. Then abscisic acid has also been found to be present in the metasomes from sponge up to the mammals including human. ठीक है, तो मनुष्य से लेकर स्तनधारियों सभी के अंदर जो है वो प्रेजेंट होने वाला ये होगा आपका एब्सिसिक एसिड। ठीक है, तो शिवांशी, शिवम, प्रिया भी आ चुकी हैं, बहुत बढ़िया। तो ओमकार जी, तो इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल रखिए, एब्सिसिक एसिड जो है वो डोरमेंसी के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। हर्पेटोलॉजी जो है वो विज्ञान की कौन सी शाखा होती है? हर्पेटोलॉजी, ठीक है, बहुत अच्छा, चलो बहुत बढ़िया अमेजिंग जी।
ओके, तो herpetology is a branch of science that deals with the study of, तो किसकी जो है वो स्टडी के लिए यहाँ पर हर्पेटोलॉजी विज्ञान की वह शाखा है जो मछली का अध्ययन कर रही है, कीड़े मकोड़ों का अध्ययन कर रही है, सांप का अध्ययन करेगी, या फिर जो है वो बेसिकली उभयचर या फिर सरीसृप का। तो हर्पेटोलॉजी इज अ ब्रांच जिसके अंदर स्पेसिफिकली जो है वो किसका अध्ययन किया जाता है, आपके उभयचर और सरीसृप का अध्ययन यहाँ पर हर्पेटोलॉजी के अंदर किया जाता है। हर्पेटोलॉजी के अंदर आपके जितने भी जूलॉजी की शाखा जो कि मेंढक, टोड, सेलामेंडल है ना, या फिर बात करते हैं तो ज़्रीमोफोनिया जैसे जो कि जो कि एम्फीबियंस होते हैं उनका, और साथ में रेप्टाइल्स जिसमें सांप, छिपकली। अच्छा, रेप्टाइल्स के अंदर अगर आप हार्ट चैम्बर की बात करते हैं ना कि कितने हार्ट के जो है वो चैम्बर होते हैं, तो रेप्टाइल्स के अंदर बच्चे तीन हार्ट के चैम्बर होते हैं, है ना। और जो जितने भी आप लोगों के मेंढक मेंढक होते हैं इनके अंदर भी तीन जो है वो हार्ट के अंदर चैम्बर होते हैं। यहाँ पर मगरमच्छ को आप लोगों को एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जो आपका मगरमच्छ होता है इसमें एक्सेप्शन है और इसके अंदर जो है वो चार हार्ट चैम्बर जो है वो प्रेजेंट होते हैं, तो ये भी सब आपको ध्यान रखना है। तो हर्पेटोलॉजी इज अ ब्रांच जिसके अंदर आप एम्फीबियन और रेप्टाइल्स दोनों की स्टडी करते हैं। अच्छा, एक चीज और आप यहाँ पे समझिए कि प्लांट, एम्फीबियंस ऑफ प्लांट जो है वो कौन कहलाता है, एम्फीबियन ऑफ प्लांट जो है वो कौन कहलाता है। तो प्लांट के अंदर जो एम्फीबियन है वो कौन कहलाएगा, कौन सा वर्ग प्लांट का एम्फीबिया के अंतर्गत आता है, यानी कि ऐसे पादप जो कि जल पर भी रह सकते हैं और वो जो है वो थल पर भी रह सकते हैं। तो प्लांट के ऐसे पादप जो है वो कौन से होंगे जो जल और थल दोनों के ऊपर पाए जाएंगे। तो ये भी आप लोगों को समझना है कि प्लांट के अंदर उपस्थित वो पादप जो जल और थल के अंदर पाए जाएंगे उन्हें ब्रायोफाइटा कहते हैं। Absolutely right Tiwari, absolutely right. यहाँ पर क्या रहेगा, ब्रायोफाइटा यहाँ पर हो जाएगा प्रिया, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आप बात करते हैं प्लांट्स के अंदर तो एम्फीबियन का जो रोल प्ले करेगा वो आपका ब्रायोफाइटा करेगा। तो ये सारी चीजें भी आपको यहाँ पर समझनी होगी। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि रीडर पेस्ट रोग जिसे हाल ही में समाप्त किया गया था और निम्नलिखित में से किसके कारण हुआ, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए फटाफट से। तो अमित वही तो हमें देखना है ना कि दोनों के अंदर क्लास बिल्कुल रिकॉर्डेड नहीं है स्टूडेंट, बिल्कुल रिकॉर्डेड नहीं है क्लास, बिल्कुल लाइव है। निशु आंसर कीजिए, and they are only for eighty, eighteen students are present, तो सेशन शेयर भी कीजिए कि रीडर पोस्ट रोग है जिसे हाल ही में समाप्त किया गया था और यह जो है वो किसके कारण हुआ था। तो रीडर पोस्ट हमेशा ध्यान रखना कि आप लोग जो है वो वायरस के कारण जो है वो होने वाला रोग होता है। किसकी हम बात करें, वायरस की। इसको कभी कभी हम लोग ना मुरेन डिजीज के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से, मुरेन डिजीज के नाम से भी जो है हम लोग यहाँ पर जानते हैं। और बेसिकली यह जानवरों के अंदर बेसिकली पाई जाती है। रीडर पेस्ट की बात करते हैं, मुरेन डिजीज हम लोग यहाँ पे करेंगे। अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है बेरी बेरी। अब देखो ये प्रश्न बेरी बेरी को बी से याद कर सकते हो, क्योंकि जब आप बेरी बेरी लिखते हो ना तो बेरी बेरी के अंदर क्या आ रहा है, बेरी बेरी के अंदर बी आ रहा है, तो इतना तो पता है कि मैडम विटामिन बी की डेफिशिएंसी से होगा। अब विटामिन बी के तो काफी सारे कॉम्प्लेक्स है, जैसे कि विटामिन बी वन है, विटामिन बी टू है, विटामिन बी थ्री है, विटामिन बी फाइव है, विटामिन बी सिक्स है, विटामिन बी सेवन है, विटामिन बी नाइन है और विटामिन बी ट्वेल्व है, ठीक है।
Vitamin B one, vitamin B V की, बी वन की कमी से जो है वो आप लोगों को बेरी बेरी डिजीज देखने को मिलती है। और बी वन जो है वो बेसिकली कौन सा होता है, क्या वो थायामीन होता है क्या? बी वन जो है वो क्या वो थायामीन हो जाएगा? बिल्कुल, बी वन जो है वो हम लोग थायामीन के नाम से जानते हैं, तो यहाँ पर थायामीन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन राइबोफ्लेविन को हम लोग बी टू के नाम से जानते हैं। पायरिडॉक्सिन की बात करते हैं तो पायरिडॉक्सिन आप विटामिन बी सिक्स को कह सकते हो और कोबालेमिन जो है वो विटामिन बी ट्वेल्व को कह सकते हो। बी वन को आप थायामीन कहते हो, बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हो, बी थ्री को नियासिन कहते हो, बी फाइव को पेंटोथेनिक एसिड कहते हो, बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन कहते हो, है ना। और बायोटीन आपका विटामिन बी सेवन रहेगा, folic acid vitamin B two nine रहेगा और साइनोकोबालामिन जो है वो विटामिन बी ट्वेल्व रहेगा। बेसिकली एनीमिया इसका मेन एक कारण है कि एनीमिया जो है वो आपके विटामिन बी के कारण होगा। बाकी कुछ स्किन डिजीज, हेयर फॉल्स और ये सारी चीज़ें भी आप विटामिन बी वन के नाम से जान सकते हो। और सेशन को शेयर करने की तो आदत है नहीं, है ना, कि सेशन को शेयर कर दें। लाख लाख जो बेसिकली आप लोगों के ज्वेलरी वगैरह बनाने के अंदर भी हम लोग काम में लेते हैं। तो लाल से जो लाल रंग का जो स्राव हो रहा है वो बेसिकली किसके कारण हो रहा है? जो रेड कलर आपका आ रहा है लाख के अंदर, जो लाख का जो बेसिकली कलर आता है वो कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है? क्या वो हर्ब से ऑब्टेन किया जाता है, क्या वो ट्री से ऑब्टेन किया जाता है, क्या वो बाग से ऑब्टेन किया जाता है, या फिर वो आपके जो है वो इंसेक्ट से ऑब्टेन किया जाता है? नमस्कार, very good evening Nandini, good evening Kuldeep, answer कीजिए। मुकेश कर रहे हैं कि डी इंसेक्ट्स यहाँ पर हो जाएंगे, शिवम भी कह रहे हैं कि भाई इंसेक्ट्स यहाँ पर हो जाएंगे, और बाकी लोग क्या कर रहे हैं, कुलदीप भी कह रहे हैं कि मैम इंसेक्ट्स से हो जाएंगे, तो चलो ठीक है, then we can say then insects will be the right answer. What will be the right answer? Insects, यानी कि डी यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर होगा। ओके शिवम, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कीड़े वीड़े तो हो ही गया। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है कि मायोग्लोबिन का यूज जो है वो हम लोग कहाँ करते हैं, ठीक है। कुछ समझ नहीं आ रहा है, एक बार मुझे जो है थोड़ा टाइम दो, आप डेली पढ़ोगे तो आपको डेली समझ में आएगा, बाकी अगर आप बुक से पढ़ोगे तो शायद कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो, कहीं ऐसी जगह से पढ़ लो जहां से आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर हो सकें, तो ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। देखिए मैं तो कोशिश तो कर रही हूँ कि क्वेश्चंस मैं सारे कवर करवा दूँ, लेकिन अगर आपको थियोरी पढ़नी है ना, है ना, अगर आपको थ्योरी पढ़नी है अगर आपको, तो आप लोग जो है वो बेसिकली एप्लीकेशन से भी देख सकते हैं, ठीक है। और इमाद तुम्हें क्या लगता है ये बताओ मुझे, ठीक है। मेरी तरफ से वॉल्यूम, बेटा वॉल्यूम मेरी तरफ से तो यहाँ पे मैंने फुल ही कर रखी है, वॉल्यूम यहाँ पे बिल्कुल पूरी, वॉल्यूम बिल्कुल पूरी है, ठीक है।
चलिए आंसर दीजिए। और गूगल क्वीन, मैं तो यही कहूँगी कि अगर थियरी पढ़नी है तो, तो आ-, तब आप किसी एप्लीकेशन से जा सकते हैं, बाकी क्वेश्चंस में मैं पूरे करवाने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, ओके प्रिया कि निम्नलिखित में से मायोग्लोबिन, अब हीमोग्लोबिन सुना है तो आप मायोग्लोबिन भी बहुत आसानी से सुन सकते हैं। अब मायोग्लोबिन जो है वो catalyst of the biochemical reaction in nucleus, भाई बोला जा रहा है कि मांसपेशियों में जैव रासायनिक प्रतिक्रिया को प्रेरण करती है कि ऊर्जा उत्पादन के लिए आवश्यक होने तक मांसपेशियों में ऑक्सीजन, ठीक है, का भंडारण करती है, मांसपेशियों के अंदर ऐठन करती हैं, गठन करती हैं, या फिर क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा ये आप लोग देखिए, ठीक है। ओके, तो बस पढ़ते जाओ, बिल्कुल पढ़ते जाइए, है ना। चलिए अभी आंसर कीजिए। और यहाँ पे क्वीन सिद्दीकी भी आ चुकी हैं, बहुत बढ़िया। तो देखो मायोग्लोबिन बेसिकली जो है वो आप लोगों के ऑक्सीजन के स्टोरेज के लिए यूज में आता है। अगर किसी को याद ना रहे तो किसी को हीमोग्लोबिन तो याद रहेगा। हीमोग्लोबिन जो कि आपके ग्लोबुलिन प्रोटीन और हिम यानी कि आयरन सेल से मिलकर बना होता है, और आयरन सेल ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन में मदद करती है। तो हीमोग्लोबिन से मायोग्लोबिन का कनेक्शन जोड़ सकते हो कि कहीं ना कहीं अगर वो ऑक्सीजन का ट्रांसफर कर रही हैं तो ये भी ऑक्सीजन से रिलेटेड ही होगा, और ऑक्सीजन से रिलेटेड है तो आप कह सकते हैं कि स्टोरेज के लिए, किसके स्टोरेज के लिए, ऑक्सीजन के स्टोरेज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो भाई आ, हम यहाँ पर बात करें कि ऊर्जा उत्पादन के लिए आवश्यक होने तक मांसपेशियों में ऑक्सीजन का भंडारण, तो मायोग्लोबिन हीमोग्लोबिन से दूर संबंधित है, हृदय और कंकाल की मांसपेशियों में पाया जाने वाला एक छोटा सा प्रोटीन है जो कि ऑक्सीजन को बांधता है, ऑक्सीजन को बाइंड करते हुए जो है वो चलता है। तो ये आपकी मायोग्लोबिन का यहाँ पर पोर्शन रहेगा, ठीक है। ओके, आगे बात करते हैं अगला प्रश्न का क्या क्या कहा जा रहा है, क्वाशियोकर, क्वाशियोकर मरेस्मस, दो डिजीज हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से ध्यान रखिएगा। एक है क्वाशियोकर, एक होता है मरेस्मस, ठीक है। अब ये क्वाशियोकर और मरेस्मस डिजीज जो है वो दोनों ही प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होती है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि प्रोटीन की डेफिशिएंसी से और कोई डिजीज नहीं होंगे। प्रोटीन एक ऐसी चीज है यहाँ पर, आकांक्षा वेरी गुड इवनिंग बेटा, प्रोटीन एक ऐसी ऐसी चीज है यहाँ पर जिससे आपकी बॉडी की ग्रोथ रुक जाती है, आपकी बॉडी की ग्रोथ रुक जाती है, ठीक है। और ग्रोथ के साथ में आप लोगों को ये भी यहाँ पर ध्यान रखना है कि प्रोटीन जो है वो आपके अमाइनो एसिड से मिलकर बना होता है। किससे मिलकर बना होता है? अमाइनो एसिड से मिलकर बना होता है। इस चीज का भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो विटामिन यहाँ पर बेसिकली राइट आंसर होगा नहीं, प्रोटीन यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर होगा। We can say B will be the right answer, ठीक है। ये आप लोग समझ लीजिएगा। आकांक्षा, शिवम और निशु सिंह है, अमित है और बाकी सारे लोग। So we can say B यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। वसा यानी कि फैट यहाँ पर कोई कॉन्सेप्ट रहेगा नहीं, खनिज यहाँ पर कोई कॉन्सेप्ट होगा नहीं, तो हमने कहा कि प्रोटीन यहाँ पर जो है वो सही जवाब होगा। निशु सिंह बी यहाँ पर कह रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। पंकज और पा स्टूडेंट है, निशु सिंह है, तो बहुत बढ़िया। तो ये हमने कहा कि protein will be the very right answer, ठीक है। तो और इसके अलावा अगर हम और चीज़ों के बारे में बात करते हैं तो यह आपकी बॉडी ग्रोथ के साथ साथ में आपका जैसे कि एंजाइम बना रहे हैं, ये आप लोगों के एंजाइम बनाने के अंदर हेल्पफुल है, ये आप लोगों के हार्मोन्स बनाने के अंदर हेल्पफुल है, ठीक है। अब जैसे कि मैं बात करती हूँ कि प्रोटीन बताइए कि अगर आप दूध के अंदर बात करते हो तो दूध में कौन से टाइप का प्रोटीन पाया जाता है, दूध के प्रोटीन का नाम बताओ। ऐसे ही आपके बोन के अंदर भी एक प्रोटीन पाया जाता है, तो बोन के प्रोटीन का नाम बताइए। चलो बताइए फटाफट से कि दूध के प्रोटीन का नाम बताइए, बोन के प्रोटीन का नाम बताओ, बताओ, बताते जाओ। देखिए क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अंकित, इमा, है ना, स्टूडेंट हो गए, यहाँ पे क्वीन सिद्दीकी हो गए हैं, ठीक है। चलो बताओ फटाफट से कि क्या हो जाएगा। देखो अगर आप दूध के प्रोटीन की बात करते हो तो दूध के अंदर तो केसीन प्रोटीन होता है। दूध के अंदर तो कैसा प्रोटीन हो जाएगा, केसीन प्रोटीन होता है क्या? दूध के अंदर कौन सा प्रोटीन होता है? दूध के अंदर केसीन होता है। और बोन के अंदर आपको ध्यान रखना है कि बोन के अंदर जो प्रोटीन होता है उस प्रोटीन का नाम है ओसिन प्रोटीन। तो दूध, बोन के अंदर जो प्रोटीन है वो ओसिन है और दूध के अंदर जो प्रोटीन है उसको बोलेंगे केसीन प्रोटीन। सेशन को लाइक नहीं किया जा रहा है, सेशन को शेयर नहीं किया जा रहा है, और ये गलतियां जब करते हो, और आपको पता है इसको पचने में बहुत टाइम लगता है, और इसको पचने में बहुत टाइम लगता है, इसीलिए इसी प्रोटीन को मतलब बहुत मुश्किल से पचेगा ये, और इसको डाइजेस्ट करने के लिए हमने एक स्पेशल प्रकार का एंजाइम बना दिया। हमारी बॉडी स्पेशल प्रकार के एंजाइम की हेल्प से जो है वो इसको डाइजेस्ट करती है, और वो स्पेशल एंजाइम जो है वो कौन सा है ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि उस स्पेशल एंजाइम का नाम है रेनिन। क्या नाम है? और रेनिन। और ये जो है वो आपके स्टमक के अंदर प्रेजेंट होता है, आपके आमाशय के अंदर प्रेजेंट होता है रेनिन, जो कि स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ मिल्क प्रोटीन है ना। तो rennin is a enzyme Priya, rennin protein नहीं है, रेनिन एक प्रकार का एंजाइम है, ठीक है। तो ये भी आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अब इस प्रश्न का आंसर देंगे और आप कोशिश करेंगे तो आप बेहतरीन तरीके से इस प्रश्न का जवाब दे सकते हैं। देखते हैं, देखिए क्या कहा जा रहा है। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से, है ना, जल्दी से बताइए फटाफट से कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ग्लूकोज जैसे ऊर्जा अणुओं के टूटने जो है में शामिल है। देखो आप ये क्वेश्चन आप लोगों को हो सकता है कंफ्यूजन कंफ्यूज करें, लेकिन बहुत अच्छे से आंसर करो। निशु सिंह और कौन है रेनिन, जल्दी से बताइए कि कौन सा विटामिन जो है ग्लूकोज जैसे ऊर्जा अणुओं के टूटने में शामिल है। ग्लूकोज जैसे ऊर्जा अणुओं के टूटने में शामिल है, तो विटामिन ए होगा, विटामिन बी होगा, विटामिन सी होगा, या फिर हम यहाँ पर कहेंगे कि विटामिन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए आंसर कीजिए फटाफट से, आंसर फटाफट से करना है जल्दी से, ठीक है। और स्टूडेंट जी जल्दी से बताइए कि क्या रहेगा। ग्लूकोज जैसे ऊर्जा अणुओं के टूटने में शामिल है। अब ग्लूकोज टूटेगा तो आपको एनर्जी मिलेगी क्या? C six H twelve O six के साथ में अगर ऑक्सीजन की रिएक्शन करोगे तो आप लोगों को एटीपी तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में सी ओ टू भी मिलेगा और साथ में एच टू ओ भी मिलेगा। तो यहाँ पर बेसिक सी बात है कि जब आपको एनर्जी मिल रही है यहाँ पर, तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि विटामिन बी यहाँ पर जो ना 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 ना, अगर आप विटामिन सी कर रहे हो, सुन लो मेरी बात, अगर आप विटामिन सी कर रहे हो तो आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड है, ये वो एसिड है जो कि खट्टी चीजों के अंदर पाया जाएगा, तो इसका और एनर्जी का कोई सोर्स नहीं है। आप यहाँ पर आंसर करेंगे विटामिन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। विटामिन बी ग्लूकोज जैसे ऊर्जा अणुओं के टूटने में शामिल है। विटामिन बी पानी में घुलनशील होता है, सभी को पता है। और विटामिन बी के बहुत सारे कॉम्प्लेक्स होते हैं जो मैंने अभी अभी पढ़ाए हैं, है ना। काफी सारे कॉम्प्लेक्सेस जो है वो आपको विटामिन बी के देखने को मिलते हैं। So we can say then B will be the right answer, ठीक है। सो देखिए बी यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। शरीर के कैल्शियम का कितना अंश हड्डियों और दांतों में जमा होता है? What fraction of body's calcium and stored in bones and teeth, बताइए। देखिए क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। हर्ष सिन्हा जी भी आ चुके हैं। कैल्शियम का कितना प्रतिशत आपके दांतों और आपके हड्डियों में जमा होता है? कैल्शियम का मैक्सिमम वाला पोर्शन तो आपके दांतों और हड्डियों में जमा होता ही होता है। तो भाई रेस्पेक्ट अमेजिंग शॉर्ट्स आप बोल रहे 85, पर 85 तो गलत हो जाएगा। 85 हो सकता है कि भाई मैंने कहा मैक्सिमम, तो मैक्सिमम में सिंपल सी बात है मैडम 99% पोर्शन तो आपका दांतों और हड्डियों में होता है कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में, और इसके अलावा आपके इनेमल में भी वही इनेमल वाला पोर्शन भी आ जाएगा। 85 नहीं बोलोगे, 99%, क्योंकि दांतों और हड्डियों में तो बाकी जो वो 1% रहेगा वो ब्लड के साथ फ्लो करेगा, है ना, वो फ्लूइड के साथ फ्लो करेगा, वो मसल्स के अंदर होगा, मसल्स कॉन्ट्रैक्शन के लिए आपका कैल्शियम जो है वो जरूरी होता है, आपके ब्लड सर्कुलेशन के लिए कैल्शियम ज़रूरी होता है, आपके ब्लड क्लॉटिंग के लिए कैल्शियम ज़रूरी होता है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखनी पड़ेंगी, ठीक है। आपको जो ये सिक्रेशंस में जो पेन हो रहा है, जो बेसिक, तो बेसिकली 99% जो है आपकी बॉडी का मेन पोर्शन जो है वो आप लोगों का कौन देख रहा होता है, आपका यही देख रहा होता है। बात करते हैं टनल सिंड्रोम। सिंड्रोम पहले तो ये समझो कि सिंड्रोम क्या होते हैं। What is the basic difference between genetic disease and syndromes. तो जेनेटिक डिजीज कभी भी किसी क्रोमोसोम के कारण नहीं होगी। जब आपके क्रोमोसोम के नंबर में चेंजेस आ जाता है तब सिंड्रोम होता है, पहली चीज तो ये। और सिंड्रोम एक डिजीज, डिजीज में एक स्पेसिफिक फैक्टर के अंदर आपको आगे दुविधा महसूस होगी, लेकिन सिंड्रोम एक ऐसी चीज है, सुनिएगा मेरी बात को, सिंड्रोम एक ऐसी चीज है जहां पर आप लोगों को मल्टीपल फैक्टर्स देखने को मिलेंगे, शरीर पूरी तरह से अनबैलेंस तरीके से काम करेगा, that is syndrome. अब टनल सिंड्रोम के अंदर अलग-अलग सिंड्रोम के अंदर कई में ट्राइसोमी होती है, है ना, कई में बाइसोमी होती है, यानी कि किसी के अंदर दो क्रोमोसोम के अंदर डिफेक्ट आ जाता है तो उसको आप कुछ और नाम से जानते हो। आप ट्राइसोमी की बात करते हो तो ट्राइसोमी का मतलब होता है कि तीन जो है वो गुणसूत्रों के अंदर कुछ ना कुछ दिक्कत आ रही है, तो ये सारी चीजें। अब जब आपने बोला ना टनल सिंड्रोम, तो टनल सिंड्रोम के अंदर बेसिकली आपके पास जनरली कितने सिंड्रोम, कितने जो है वो क्रोमोसोम होते हैं, हम कहते हैं मैडम हमारे पास जनरली 46 क्रोमोसोम है। अच्छा, 46 क्रोमोसोम की कंडीशन भी समझ लीजिए, एग सेल के अंदर ना हमेशा 23 क्रोमोसोम रहेंगे और बेसिकली जो जो स्पर्म है उसके पास भी 23 क्रोमोसोम रहेंगे। ये 23 और 23 क्रोमोसोम क्योंकि इन, इन दोनों के जीवन का एक ही लक्ष्य है, जायगॉट का फॉर्मेशन करना। और जायगॉट कब बनेगा? जब ये दोनों आपस में मिक्स होंगे। और प्रोसेस कौन सी होगी? प्रोसेस होगी फर्टिलाइजेशन। कौन सी होगी? फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होगी। जाइगोट का फॉर्मेशन होगा, 46 क्रोमोसोम का जो है वो फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाएगा। पहली चीज तो आपको यहाँ पर ये ही ध्यान रखना है कि 46 क्रोमोसोम का फॉर्मेशन हो जाएगा। और नॉर्मल केसेस में क्या होता है कि जब ये 46 क्रोमोसोम होता है ना, इसके अंदर क्या दिक्कत, अब जैसे टर्नर सिंड्रोम की मैं अगर बात कर रही हूँ तो टर्नर सिंड्रोम के अंदर क्या होगा कि कोई जाइगोट तो बना था 46 क्रोमोसोम वाला, पर वो जब जाइगोट बना था तो ऐसा था कि भाई 44 क्रोमोसोम तो थे और साथ में एक्स और एक्स क्रोमोसोम आए, तो जब 44, ये 46 और ये 47, हाँ ये 45 और ये 46, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कि ये जो बेबी बन रहा है, ये जो जाइगोट बन रहा है, ये देखने पर से तुम्हें क्या एहसास हो रहा है कि मैडम ये फीमेल बनेगी, ये बेबी गर्ल बनेगी, ये फीमेल बनेगी। अब ये तो बच्चे अभी तक भी जो है वो सिस्टम सही चल रहा था, अभी तक भी प्रोसेस में कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन फिर दिक्कत क्या हुई कि आखिरी वाला क्रोमोसोम जो है ना वो यहाँ से निकल गया। अब जब ये आखिरी वाला क्रोमोसोम यहाँ से निकल गया तो अब किसी जो स्टूडेंट जो अब किसी भी होंगे है ना, तो यहाँ पे देखो क्या कहा जा रहा है, छियालीस से कितने हो गए भैया, पैंतालीस हो गए। अब पैंतालीस हो गए तो that is called the Turner syndrome. तो ये बेसिकली बन रही कौन थी, फीमेल बेबी गर्ल बन रही थी, तो मतलब मैक्सिमम टर्नर सिंड्रोम जो है वो फीमेल्स के अंदर ही होता है। मैक्सिमम टर्नर सिंड्रोम किसके अंदर होगा, फीमेल्स के अंदर होगा। ये आपको ध्यान रखना है कि टर्नर सिंड्रोम एक ऐसी स्थिति है जो केवल महिलाओं को प्रभावित करती है। इसका परिणाम तब होता है जब एक्स क्रोमोसोम, मैंने पढ़ाया ना, वो गायब हो जाए या फिर पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाए। तो गायब हो गया तो पहले एक ही एक्स बचा है, दो एक्स होने चाहिए थे, एक ही एक्स बचा है तो यहाँ पर फोर्टी फाइव हो गया। बताओ देखिए बात समझ में आ गई क्या? और अगर बात समझ में आ गई तो फटाफट से मुझे कह दो कि हाँ जी मैडम बात तो बिल्कुल भी बिल्कुल ही समझ में आ चुकी है। जल्दी से बता दीजिए कि हाँ जी मैम आ गई है। और सेशन शेयर करना है भाई, सभी को शेयर करना है। क्या बोला जा रहा है, who is the father of, किसकी बात कर रहे हैं, बायोलॉजी। तो who is the father of biology? Father of biology के, के बारे में मैंने कल भी पढ़ाया था और सेशन ये जो टिक नहीं रहे ना बच्चे, दिस इज नॉट फेयर. एक बार सब लोग अपने दोस्तों को शेयर करो, ठीक है। तो who is called of the father of biology, तो जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है, अरस्तु को कहा जाएगा। अरस्तु को ही जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है। और अरस्तु के साथ साथ में आपको क्या ध्यान रखना है, हाँ जी मैडम आ गई बात समझ में, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। क्या हो गया अमेजिंग शॉर्ट्स, इलेवेंथ का स्टूडेंट तो आपको समझ में नहीं आ रहा क्या, मुझे ये बताओ, सारी चीजें समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं, है ना। एरिस्टोटल हो जाएगा, ट्रेविडेंसन नहीं होगा, क्यूवियर नहीं होगा, लेमार्क नहीं होगा। चलो अगली चीज की बात करते हैं। तो अरस्तु के बारे में आपको पता है, ये फादर ऑफ जेनेटिक्स भी कहलाते हैं। कौन सा जीवाणुनाशक वायरस के खिलाफ प्रभावी है, मतलब कौन सी चीजें जो कि बेसिकली वायरस के अगेंस्ट काम करती हैं।
तो आप यहाँ पर देखो कि ये सारी की सारी चीज़ों के बारे में पढ़ो। यहाँ पर लिखा है हाइड्रोजन पेरोक्साइड। आपको पता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड की अगर मैं बात करती हूँ तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड के बारे में पढ़ाया हुआ भी है कि एच टू ओ टू जो है वो आप लोगों का हाइड्रोजन पेरोक्साइड है। फिर बात कर रहे हैं यहाँ पर फॉर्मेल्डिहाइड हो गया, हाइपोक्लोरेट हो गया। तो कीटाणुनाशक यानी कि बैक्टीरिया के अगेंस्ट या फिर आप किसी आ, के बारे में बात करें वायरस के अगेंस्ट काम करने की बात आ रही है तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी काम करेगा, तो मुझे लग रहा है हाइपोक्लोरेट भी काम करेगा, तो फॉर्मेल्डिहाइड भी काम करेगा। ये जितने भी हैं ये सारे के सारे, इशिका भी आज काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स ना नए हैं, सेशन को अच्छे से पढ़िए, समझने की कोशिश कीजिए और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। ये सेशन हर दिन उठता है और हर दिन शाम को चार बजे ही होता है। तो भाई हाइड्रोजन पेरोक्साइड, परहॉट और फॉर्मेल्डिहाइड, ये सारे के सारे वायरस के अगेंस्ट जो है वो बेसिकली काम करते हैं। और ये बहुत प्यारा प्रश्न है। पहली चीज तो किसने समुद्र तट पर पाए जाने की संभावना सबसे कम होगी? समुद्र तट पे पाए जाने की बात है तो देखो आप यहाँ पे समझिए, यहाँ पे सारे के सारे प्लांट के एग्जाम्पल है। अब प्लांट के अंदर भी कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आप थैलोफाइटा वाले प्लांट को देखते हो, सुनिएगा, अगर आप थैलोफाइटा वाले प्लांट को देखते हो जो कि प्लांट का सबसे छोटा वाला वर्ग है और सबसे कम डेवलप्ड वर्ग है, इसके अंदर सारे के सारे शैवाल रखे गए हैं और शैवाल सारे के सारे नमी या फिर पानी के अंदर ही आप लोगों को देखने को मिलेंगे। फिर आपसे बोला गया दूसरा वाला वर्ग जो शैवाल थैलोफाइटा से ज्यादा डेवलप्ड हुआ उनको हमने ब्रायोफाइटा कहा। अब ब्रायोफाइटा के लिए अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया कि ये जो है वो क्या होते हैं, ये जो है वो उभयचर होते हैं, यानी कि ये जल पर भी पाए जाएंगे तो ये थल पर भी पाए जाएंगे, ठीक है। पर क्वेश्चन आपका क्या था, अब बात करते हैं टेरिडोफाइटा। अब टेरिडोफाइटा जो है वो बेसिकली आप लोगों के क्या थे, ये आप लोगों के जल थल पर पाए जा रहे थे। फिर आपके जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म तो जो बेसिकली ही आपके जो है वो सरफेस पर ही पाए जा रहे थे। तो इस तरीके से हम लोगों ने हमारे प्लांट को डेवलप होते हुए देखा, ठीक है। अब यहाँ पर आपसे बोला गया कि भाई सबसे कम पाए जाने वाली, तो आपको शैवाल शैवाल दिखाई दे ही रहा है, और शैवाल किसका एग्जाम्पल है, शैवाल थैलोफाइटा का एग्जाम्पल है। थैलोफाइटा कहाँ पर पाए जाते हैं, नमी और पानी के अंदर पाए जाते हैं। तो बेसिकली भूरे शैवाल को हम किस नाम से जानते हैं, भूरे शैवाल को हम लोग फियोफाइसी के नाम से जानते हैं। तो फियोफाइसी तो हंड्रेड परसेंट मैडम कहाँ पर पाया जाएगा, आपके वाटर के अंदर, यानी कि आपके पाया ही जाएगा। यहाँ पर संभावना सबसे कम पूछी थी। लाल शैवाल को हम लोग रोडोफाइसी के नाम से जानते हैं, तो ये भी यहाँ पर नहीं होगा। तो बेसिकली यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो मॉस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ देखिए, हाँ या ना तो बोलो। और आप आपस में अगर बात बनना बात करना कम करोगे तो शायद बेसिकली अच्छे से आप लोग जो है वो चीज़ों को पढ़ पाएंगे, अच्छे से समझ पाएंगे, क्वेश्चंस की लैंग्वेज समझ पाएंगे। अभी आज वही लोग हैं जो लोग ये कह रहे हैं कि मैडम बायो लेकर आओ, बायो लेकर आओ, और आज अगर मैडम बायो पढ़ा रही है, आज अगर मैडम बायो पढ़ा रही है तो पढ़ना किसी को भी नहीं है, बातें करनी है। ये बातें आपकी लाइफ नहीं बनाएंगी। आपको समझना होगा कि आप UPPSC की तैयारी कर रहे हो, RO ARO की बात कर रहे हो, ठीक है।
मिस्टर स्टूडेंट जी आप प्लीज़ समझिए और आप सिर्फ टॉपिक के ही आंसर कीजिए, एक्स्ट्रा मत बात कीजिए। Very very good evening Atharvi, बिल्कुल गुड इवनिंग। प्रिया तिवारी, चलिए बताओ देखिए फटाफट से, और लिटरली चुप चुप रहो, तुम्हारी एक्सट्रीम बहस के कारण इस जो बच्चा पढ़ने आता है वो चला जाता है, इससे तुम्हारा कोई लॉस नहीं हो रहा है पर मेरा बहुत लॉस हो रहा है। तो भाई कम से कम तुम्हारी चुप रहने से सब बच्चे पढ़ेंगे तो शायद यहाँ पे बच्चे अपने आप ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। तो तुम जो आपस में ये बकवास करते हो ना, ये देखकर ही जो है वो नए बच्चे नहीं पढ़ते हैं, तो प्लीज़ चुप रहिए। एरोबिक रेस्पिरेशन में ग्लूकोज किस में टूटता है? एरोबिक बोला, अब आपको पता होना चाहिए कि एरोबिक रेस्पिरेशन की अगर हम बात करते हैं, इसको हम लोग ऑक्सी श्वसन के नाम से जान रहे हैं। किसके नाम से जानते हैं? ऑक्सी श्वसन के नाम से जानते हैं। और जब भी हम बात करते हैं ऑक्सी श्वसन की या फिर हम बात कर रहे हैं एरोबिक रेस्पिरेशन की, तो इसके अंदर आपके पास में क्या होता है? आपके पास में C six H twelve O six glucose होता है और ऑक्सीजन जब इसके साथ में रिएक्शन करता है तो ये सी ओ टू बनाता है, ये एच टू ओ बनाता है और साथ में ये जो है वो बनाता है एटीपी। क्या बनाता है ये? एटीपी बनाता है। तो देखो देखिए एरोबिक जो है श्वसन के अंदर ग्लूकोज जो है वो किस में टूट रही है, ये आप लोगों को बताना था। तो भाई स्टूडेंट शिवांशी गौतम, चलिए तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि भाई यहाँ पर अल्कोहल तो अल्कोहल तो देखो बनती है, पर प्रायोरिटी वाइज फिर आपको कार्बन डाइऑक्साइड और पानी को सही जवाब देना पड़ेगा। तो हम कहेंगे कि डी यहाँ पर जो है वो बेशक सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे। So we can say D will be the right answer, ठीक है। तो ग्लूकोज कार्बन डाइऑक्साइड पानी में टूट जाता है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन से कार्बन डाइऑक्साइड ऊर्जा और आपका पानी जो है वो यहाँ पर बनता है। और एटीपी कितना बनता है? 36 एटीपी बनता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर बनता है। क्रेब्स साइकिल इसका हेल्प करती है, माइटोकॉन्ड्रिया की आधात्री पर ये जो है सारे फंक्शंस हो रहे होते हैं, ठीक है। मिस्टर स्टूडेंट मैं बहुत प्यार से कह रही हूँ, आप वही आंसर कीजिए जो ज़रूरी है, वही कमेंट कीजिए जो ज़रूरी है। क्लास का सिनेरियो, क्लास को मत खराब कीजिए, सीरियसली बता रही हूँ, चुपचाप बैठकर पढ़ लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ जाइए। क्या कहा जा रहा है कि यह एक रंगहीन गैस है जो सिग्नल हार्मोन के रूप में कार्य करती है और ये निम्नलिखित में से कौन सी है? कलरलेस गैस है। इसकी बात कर रहे हैं बेटा, कलरलेस की बात कर रहे हैं, है ना। तो कलरलेस गैस जो है वो बेसिकली कौन सी होगी शिवांशी? देखो कलरलेस की बात करें, बेंजीन कलरलेस होगी, ठीक है, या फिर आपकी नाइट्रिक ऑक्साइड हो जाएगी या फिर ओजोन हो जाएगी। It is work act like a signal hormone, ठीक है। तो बताओ देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्विकली बताइए। तो नाइट्रिक एसिड के बारे में बात करें, जहरीली है और ऑक्सीजन के, पर यहाँ पर आप समझिए कि बोला था आपको बेंजीन, है ना। अब यहाँ पे समझिए कि जब हमने बेंजीन बोला तो बेंजीन कुछ इस तरीके से है, यह एक प्रकार का एरोमेटिक जो है वो क्या है, कंपाउंड है। एरोमेटिक कंपाउंड का मतलब क्या होता है, ऐसी संरचनाएं जो कि चक्रीय हैं, ऐसी संरचनाएं जो कि चक्रीय संरचनाएं होते हैं, इन्हें आप एरोमेटिक के नाम से जानते हो। तो ये यहाँ पर नहीं रहेगा। ओजोन यहाँ पर करेक्ट आंसर नहीं होगा क्योंकि ओजोन Don't act like a hormone, है ना, तो ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पर अगर आप कलरलेस की बात करते हो तो we can say nitric oxide will be the very right answer, ठीक है। तो ये आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखेंगे, है ना, इस चीज को भी समझने की कोशिश कीजिए। तो नाइट्रिक ऑक्साइड एक रंगहीन गैस है, सिग्नल हार्मोन के रूप में कार्य कर रही है। नाइट्रिक ऑक्साइड एक गैसीय प्रतिक्रिया है, ऑक्सीजन प्रजाति है और जानवरों की कई शारीरिक जो है सिग्नल हार्मोन के रूप में ये नाइट्रिक ऑक्साइड काम करता है। दोहरा निषेचन, डबल फर्टिलाइजेशन के बारे में बात की जा रही है, ठीक है ना। बेंजीन का जो एक्चुअल कलर होता है वो जो कलर तुमने अभी हाथों में जो बनाया है ना, ये जो इमेज में बनाया है, यही कलर, कलर जो है वो बेसिकली किसका होता है, बेंजीन का होता है, पिंकिश कलर <coughs> का होता है। <coughs> अब देखो ये पागल स्टूडेंट इतने दिन तो चली जाती हूँ चली जाती हूँ, ठीक है, ठीक है, तब की बात करती है। ये एक्चुअली में एक लड़के हैं और ये जो है वो बेसिकली, अ, अपने आप को बदल कर ये जो है वो बिहेव कर रहे हैं। चलिए अभी आंसर कीजिए कि कौन सा दोहरा निषेचन दर्शाता है, ठीक है, कौन सा दोह-, दोहरा निषेचन का मतलब हो गया डबल फर्टिलाइजेशन। अब आप सोचो फर्टिलाइजेशन की क्रिया एडवांस जो प्लांट्स होंगे ना, प्लांट के बारे में बात करें, gymnosperm is a part of plant, angiosperm also in part of plant and शैवाल ऑल्सो। तो देखो जब हम बात करते हैं ना फर्टिलाइजेशन की, तो फर्टिलाइजेशन को आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा, जितने भी कॉम्प्लेक्स प्लांट्स होंगे ना वो कर पाएंगे, क्योंकि एक तो फर्टिलाइजेशन ऊपर से हमें डबल फर्टिलाइजेशन की बात कर रहे हैं, तो जो, जो बेसिकली, अ, स्पेशल होंगे वो कर पाएंगे, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे समझिए क्या हो जाएगा, एंजियोस्पर्म, क्योंकि एंजियोस्पर्म डेवलप्ड है, जैसे एनिमल्स के अंदर ह्यूमन सबसे डेवलप्ड है और वह फर्टिलाइजेशन कर रहा है, वैसे ही मैमल सबसे डेवलप है, वैसे ही यहाँ पर एंजियोस्पर्म सबसे डेवलप होगा और यही बहुत अच्छे से जो है वो काम कर पाएगा। अमित वर्मा आंसर कीजिए, रुखसाना नहीं है ये, ठीक है, जिम्नोस्पर्म भी नहीं होगा और शैवाल यानी कि एल्गी भी यहाँ पर नहीं होगा, ऑल ऑफ दिस तो वैसे भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। डबल, अ, जो है वो मैं बात करती हूँ यहाँ पर निषेचन की, तो ये यहाँ पर बेसिकली एंजियोस्पर्म करेगा। एंजियोस्पर्म वो होते हैं, ठीक है। देखिए मैं क्या यहाँ पर कह रही हूँ, एंजियोस्पर्म कौन होंगे, इसे भी यहाँ पर एक बार के लिए समझ लीजिएगा कि एंजियोस्पर्म, अरे ओके, एंजियोस्पर्म कौन होंगे, एंजियोस्पर्म वे होंगे जिसके पास देखो रूट भी होगा, बिल्कुल होगा, जिसके पास तना भी होगा, बिल्कुल होगा, उसके पास पत्ती भी होगी, बिल्कुल होगी, उसके पास फ्लावर भी होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है, उसके पास फ्रूट भी होगा, बिल्कुल होगा, और उसके पास में सीड भी होगा, बिल्कुल होगा, और उसके पास लेयरिंग यानी कि कोडिंग भी होगी, वो भी हो जाएगी। तो ये सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर एंजियोस्पर्म के बारे में ध्यान रखनी है, ठीक है, समझ में आया। तो ये आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये आप लोग थोड़ा सा अच्छे से ध्यान रखेंगे। सिग्नलिंग का मतलब यहाँ पर यह है कि जब भी कोई रिएक्शन होती है ना, जब भी कोई रिएक्शन होती है तो उसके अंदर वो टारगेटेड तरीके से काम करती हैं, ठीक है। क्या नाम है तुम्हारा, प्रिया, ठीक है। तो ये आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखेंगे।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि जड़ों में क्या होता है। तो जड़ों के अंदर बेसिकली क्या होगा, तो जड़ों के अंदर जो है वो anchor the plant in the soil and absorb nutritions and water. तो हम तो यहाँ पर कहेंगे कि भाई सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोनों ही चीजें हैं, ये बाँध के रखती हैं जड़ों को, जड़ें जो है वो मिट्टी को बाँध के रखती हैं। और दूसरी चीज क्या बोली थी, दूसरी चीज बोली थी कि पानी और बेसिकली उनका दोनों का जो है वो क्या करेंगी, दोनों को जो है वो एब्जॉर्ब करेंगी। अब देखो अगला क्वेश्चन कितना खतरनाक है, छिपकली और सांपों ने को सरीसृप में किस क्रम में बांटा जाता है। छिपकली और सांप दोनों की हमने बात की। अब हमने बोला था ना कि एम्फीबिया जो है वो हर्पेटोलॉजी जो है वो हम उसका अध्ययन कर रहे थे, ये तो आप लोगों को पता है, है ना। अभी आज ही सेकंड क्वेश्चन में ही पढ़ाया था हम लोगों ने ये। गैलेक्सी जी बहुत बढ़िया, अभी आगे बढ़िए, क्या यहाँ पर कहा जा रहा है, छिपकलियों और सांपों को सरीसृपों के किस क्रम में बांटा गया है, तो इसका ऑर्डर कौन सा है ये आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो ऑर्डर आपसे पूछा है कि इसका ऑर्डर जो है वो टेस्टोडाइन हो जाएगा, ऑर्डर जो है वो क्रोकोडाइलिला हो जाएगा, या फिर जो है स्क्वेमाटा हो जाएगा, या फिर जो है स्फेनोडोमोशिया हो जाएगा। छिपकली और सांपों का जो ऑर्डर होता है वो बेसिकली आप लोगों का कौन सा रहेगा, वो आपका स्क्वेमेट रहेगा, यानी कि डी यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर रहेगा। तो इनके गण होते हैं, इनके वर्ग होते हैं, इनकी स्पीशीज होती है, इनके किंगडम्स होते हैं, तो ये सारी चीजों के बारे में आप लोग यहाँ पे ख्याल रखिएगा। समझ में आया कि नहीं आया बताइए फटाफट से। निशु सिंह और बाकी सारे लोग, पशु उत्पादों के संदर्भ में अधिकतर जो है वो क्या होता है, तो बेसिकली वही मोटा का मतलब यहाँ पर फैट की मैं बात कर रही हूँ, किसकी बात कर रही हूँ, फैट की बात कर रही हूँ। तो टर्म्स इन एनिमल, तो यहाँ पर एनिमल्स के टर्म के अंदर जो टैलो शब्द हम लोग यूज करते हैं वो टैलो शब्द बेसिकली किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, क्या वो फैट के रेस्पेक्ट में रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। चलो अर्चना जी, गैलेक्सी जी कॉपी पेस्ट करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए फटाफट से कि प्रोटीन होगा, खनिज रहेगा, पानी यहाँ पर रहेगा, तो हम किसके, तो पशुओं के संदर्भ में जब भी हम टेलो की बात करते हैं तो वो आपके बेसिकली फैट को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फैट को। लोगों को सूट प्रदान, अरे बाबा ये पढ़ लो, tallow is the made of the, किसकी बात कर रहे हैं, rendering suits which is the fat of cattle and sheep, typically the fat that surrounding the animal's organ, it is a substance which is a skulls oil contains, and tallow has been used in cooking for making soap, candles and healy slaves skin balm as well the lubricant for food, wood, leather and the metal work, ठीक है, इंडस्ट्रीज। तो ये टैलो शब्द जो हम ले रहे हैं वो बेसिकली फैट के जो है वो रिस्पेक्ट में हम लोग लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि कौन सा रक्त वाहिकाओं की परत वाली कोशिकाओं में पाया जाता है, यानी कि पूछा है कि which of the following is found in the cells lining blood vessels. तो किसके अंदर होगा, क्या आपके कनेक्टिव टिश्यू में होगा, स्क्वैमस में होगा? देखो ये आपके एपिथेशियल में तो होगा, बिल्कुल बोलिए अथर्वी जी, बिल्कुल बताइए क्या यहाँ पर रहेगा। अर्चना, इमा, अंकुर, निशु, है ना, और कौन कौन है भाई? मुकेश है, शिवांशी, गौतम, राहुल गुप्ता और भी काफी सारे हैं। और देखो नए नए क्वेश्चंस आपको पढ़ने को मिल रहे हैं। अगर इनमें से एक भी क्वेश्चन आ गया ना तो ये मान लो कि बाकी लोग नहीं जो है वो कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिक सी बात है कि क्या यहाँ पर हो जाएगा, कॉल्यूमिनर जो है वो हम एपिथेशियल बोलेंगे कि स्क्वैमस बोलेंगे। तो जो आपको अस्तर जो आपको लाइन प्रदान कर रही है वो आपकी कौन सी हो जाएंगी, स्क्वैमस जो है वो एपिथेशियल हो जाएगी। That is the another part of epithelial tissue, या एपिथेशियल टिश्यू का अनदर जो है वो पोर्शन रहता है। हमारे शरीर के किस अंग में भोजन का अवशोषण होता है, हमारे शरीर के किस अंग में भोजन का एब्जॉर्प्शन होगा, तो छोटी आंत का होगा, बड़ी आंत का होगा, पेट का होगा, जिगर का होगा। बहुत बढ़िया Atharvi, very good, absolutely right. चलिए अभी आंसर कीजिए फटाफट से कि हमारे शरीर के किस अंग में भोजन का अवशोषण होता है। एब्जॉर्प्शन तो आपकी लार्ज इंटेस्टाइन में होता है क्या, पर आपसे बोला जा रहा है भोजन का अवशोषण, तो फूड के इसके अंदर तो आपके देखो वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा और इसके जो है अंदर आपके ड्रग्स का एब्जॉर्प्शन होगा। पर छोटी आंत मैं यहाँ पर कहूंगी कि फिर आप छोटी आंत यहाँ पर आंसर करो, क्योंकि छोटी आंत के अंदर जो आपका इलियम वाला पोर्शन होता है, छोटी आंत के अंदर जो आपका इलियम वाला पोर्शन होता है और इसी इलियम के अंदर विलाय प्रेजेंट होती हैं और यही विलाय जो होती हैं वो बेसिकली एब्जॉर्प्शन का जो है वो काम यहाँ पर करती हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। बड़ी आंत कहाँ पर स्थित होती है, तो बड़ी आंत जो है वो below the waist near the abdominal cavity, कमर के नीचे होती है, कमर के ऊपर होती है, बाई तरफ होती है। तो भाई सिंपल सी बात है कि कमर के नीचे की तरफ पाई जाती है आपकी लार्ज इंटेस्टाइन, और लार्ज इंटेस्टाइन एब्जॉर्प्शन का काम करती हैं। लेकिन आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि ये एब्जॉर्प्शन जो है वो बेसिकली किसका होता है, ये एब्जॉर्प्शन का काम यहाँ पर करेंगी। अब बोला जा रहा है कि the laser है ना ओमेंटमेंट पेट की किस संरचना से जोड़ता है यहाँ पर, तो इसको छोड़ो, इसमें क्वेश्चन में ही गड़बड़ है। इसे देखिए, एक ग्रंथि जो कि न्यूरो हार्मोन जारी करती है और न्यूरो हार्मोन अगर जारी कर रही है तो वो किसके कारण कर रही है, ठीक है, बताओ शिवम। और क्या हो गया यहाँ पर, वाटर एंड ड्रग, बिल्कुल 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 प्रिया, एब्सोल्युटली राइट। आकांक्षा, हाँ आकांक्षा मिल तो हर जगह ही जाएंगे बेटा, but maybe it's your first class. आपको क्लास कैसी लग रही है आप मुझे ये बताइए एक बार, है ना, जल्दी से बताइए कि आपको क्लास जो है वो कैसी मिल लग रही है। मोहित, अमित, अर्चना, जल्दी से मैसेज कीजिए। एक सेशन होता है शाम को छः बजे और बहुत बेहतरीन सेशन हम लोग वो लेकर आते हैं। वो स्पेसिफिकली बीपीएससी, बेसिकली science तो सबका कॉमन होता है ना, तो छः बजे science होती है इंडिविजुअल एग्जाम टारगेटेड, तो उस science को भी आप लोग जो है वो बहुत अच्छे से देखिएगा, ठीक है ना। Thank you so much Siddiqui ji, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए अभी देखिए फटाफट से क्या हो जाएगा, न्यूरो हार्मोन जारी करेगी, पेंक्रियाज न्यूरो हार्मोन जारी करेगा।
थायराइड तो गले में होता है, पिट्यूटरी या फिर हाइपोथैलेमस। तो ये कंट्रोल भाई आप समझिए, यहाँ पर आपके वो सारी चीजें जो जिन पर आपका कंट्रोल नहीं है वो सब पे कौन कंट्रोल करेगा, हाइपोथैलेमस। इवन उन सब चीजों पर जो हमारी बॉडी पे कंट्रोल करती है, यानी कि जो आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड होती है, इस पिट्यूटरी ग्लैंड पर भी कौन कंट्रोल करता है, हाइपोथैलेमस। तो मास्टर ऑफ मास्टर जो है वो क्या हो जाएगा, अंशिका है। ओके अंशिका बताइए, जब तक एक दो बार किसी का नाम इधर उधर नहीं पढ़ लूँ तब तक मजा नहीं आता है ना। तो यहाँ पर जो है वो अंशिका है, ठीक है अंशिका बताइए फटाफट से। Thank you so much Ankur, बहुत बढ़िया, ठीक है, ओके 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 ओके। तो ये सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखनी है। फर्टिलाइजेशन, हर कोई जानता है कि फर्टिलाइजेशन जो है वो आपका क्या हो जाएगा, अंडे के नाभिक के साथ में शुक्राणु का जो संलयन होगा, एग जब जो है आ, आ, क्या हो जाएगा, एग जो होता है वो बेसिकली यहाँ पर जो है वो रहेगा। Thank you so much Shivam ji. Egg जो है वो आपके स्पर्म, इसके बारे में बताया भी है कि एग के अंदर भी 23 क्रोमोसोम है, स्पर्म के अंदर भी 23 क्रोमोसोम है, आपस में जो है वो मैच किया 46 हो गए और इस तरीके से बाकी सारी चीजें हो जाएंगी, ठीक है। अथर्वी, शिवम, राहुल, गैलेक्सी, अंशिका, अंकित, अनिल, निशु, तो दैट्स ऑल थिंग्स, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। चलिए अब एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि यदि आप मुझसे थियरी सेशन पढ़ना चाहते हैं और किन किन एग्जाम्स के लिए इंडिविजुअली आप थियरी सेशन अगर मुझसे पढ़ना चाहते हैं, आप RO ARO की प्रिपरेशन कर रहे हो, आप इसके अलावा जो है वो UPPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एमपीपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एचपीएससी की कर रहे हैं, झारखंड की कर रहे हैं, जम्मू एंड कश्मीर, अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर से adda247 का एप्लीकेशन डाउनलोड करना और ऑल कोर्सेज के लिस्ट में uppsc पे जाओगे तो स्टेट PCS की लिस्ट को आप देख सकते हो। अब अगर आप यूपी से हैं, यूके से हैं, है ना, आप एमपी से हैं, आप कहीं से भी हैं, Archana thank you so much. छः बजे वाली क्लास और भी इंटरेस्टिंग लगेगी आपको, यकीन मानिए मज़ा आ जाएगा। छः बजे इसी चैनल पर क्लास होती है, उस क्लास को ज़रूर देखिएगा, वो बहुत बेहतरीन क्लास आपको देखने को मिलेगी। तो UKPSC टैक्स एंड रेवेन्यू है, ukpsc RO ARO है, एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी है, ठीक है। इसके अलावा यूपी RO ARO सारे बैचेस हम कल से स्टार्ट कर रहे हैं, सब बैचेस ये कल से स्टार्ट हो रहे हैं। इसके अलावा जो भी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करेंगे। योद्धा बैच है आपका, हरियाणा से है, हिमाचल बैच है, एमपी से है विदिशा बैच है, जम्मू एंड कश्मीर से है पीर पंजाल बैच है, अटल बैच आपको यूके के लिए मिलेगा, प्रताप बैच आप लोगों को राजस्थान के लिए मिलेगा। काफ़ी सारे बैचेस आप लोगों को दिख रहे हैं। दो साल की बेसिकली इन बैचेस की वैलिडिटी होती है। जैसे मान लो कि आपको UPPSC RO ARO की प्रिपरेशन करनी है, आपने यहाँ पे बाय now के ऑप्शन पे क्लिक किया, आपको यहाँ पर लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस, इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको टेस्ट सीरीज, ई बुक्स, ये सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाती हैं। और यहाँ पर जब आप Y six nine eight code use करते हैं और अप्लाई करते हैं तो एटी परसेंट, छोटा मोटा भी नहीं है, एटी परसेंट आपको यहाँ पर डिस्काउंट देखने को मिलता है। कल से बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से यहाँ पे थियरी चलती है। वाई सिक्स नाइन एट, क्योंकि जब हम यहाँ पर भी इतना मटेरियल दे रहे तो सोचो कि आप ऑफलाइन पढ़ते हो तो मज़ा ही आ जाता है। Thank you so much Ima ji. तो अठारह सौ रुपये दिखाई दे रहे हैं, बट सोलह सौ रुपये के आसपास का, चौदह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ के आसपास का ये बैच पड़ता है, क्योंकि आपको ये ये यूज़ करने पर एक कूपन मिलता है। कूपन और करोगे तो दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ का और डिस्काउंट आप लोगों को देखने को मिल जाता है। तो that's all things, hope so guys you will understand. बहुत अच्छे से आपको सेशन समझ आया होगा। एक बार क्लास को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, ठीक है। और कल से बैच स्टार्ट हो रहे हैं, अगर किसी को एनरोल करवाना है तो बेशक इसमें एनरोल भी करवा सकते हैं, ठीक है। मोहित जी, ये बहुत ही बेसिक, मतलब एक इलॉजिकल सा क्वेश्चन आपने पूछा है, तो इसका क्वेश्चन आंसर मैं शाम को छः बजे वाली क्लास में दूंगी। Till then see you, take care, thank you so much.